जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कर लें, जहाँ पर हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स मात्र एक हज़ार रुपये में आपके लिए उपलब्ध है। हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर और आपके लिए 2020 टेस्ट सीरीज ये फ्री करवाई जाती है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक की बात करें तो इनसे संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक का जन्म कब हुआ। ये जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर डी राइट आंसर है अठारह सौ इक्यानवे। अठारह सौ इक्यानवे आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। कहीं कहीं अठारह सौ निन्यानवे भी आपके लिए मिलेगा, अठारह सौ इक्यानवे आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि कौशिक जी की कौन सी कहानी अद्भुत लोक कौन सी कहानी इनकी बहुत लोकप्रिय हुई जिससे सर्वश्रेष्ठ दस कहानियां में शामिल किया गया है। तो ये आपके लिए बताना है कौन सी है, वह आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर है दो और दो का जो राइट आंसर है वह है ताई। देखिए कौशिक जी की जो ताई कहानी बहुत लोकप्रिय हुई है और जिससे जो है सर्वश्रेष्ठ दस कहानियों में शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन है कौशिक जी की हास्य व्यंग्य कहानियाँ किस रूप में प्रकाशित हुई हैं। ये आपके लिए बताना है हास्य व्यंग्य कहानियाँ किस रूप में प्रकाशित हुई हैं। तो आपका राइट आंसर है दुबे जी की चिट्ठी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार है कौशिक जी की हास्य व्यंग्य कहानियाँ किस पत्रिका में प्रकाशित प्रकाशित हुई, माधुरी में, चांद में, हंस में या फिर सरस्वती में। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चांद आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। अधिकतर विद्वानों के अनुसार कौशिक जी की प्रथम कहानी कौन सी मानी जाती है। ये क्वेश्चन नंबर पाँच है और जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है। तो कौन सी है, रक्षाबंधन। रक्षाबंधन यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। कौशिक जी की प्रथम कहानी कब प्रकाशित हुई थी ये आपके लिए बताना है, ये कब प्रकाशित हुई थी। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर छः और छः का राइट आंसर विकल्प नंबर आपका एक यानी कि अठारह उन्नीस सौ तेरह में जो है इनकी पहली कहानी प्रथम कहानी प्रकाशित हुई थी। कौशिक जी की कहानी रक्षाबंधन किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी, हिंदू में, चांद में, हंस में, सरस्वती में। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका राइट आंसर है सरस्वती। सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी इनकी रक्षाबंधन कहानी। अगला क्वेश्चन है कौशिक जी परदेश कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई। कौशिक जी की परदेश कहानी जो है किस पत्रिका में प्रकाशित हुई ये आपके लिए बताना है। तो क्या होगा राइट आंसर, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर इंदु विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। कौशिक जी का प्रथम कहानी संग्रह कौन सा माना जाता है, चित्रशाला या कल्लोल या फिर गल्प मंदिर या प्रेम प्रतिमा।
तो क्वेश्चन नंबर नौ है और इनका कहानी संग्रह माना जाता है तो कौन सा माना जाता है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी गल्फ मंदिर आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पूछा गया है यहाँ पर क्या है, कौशिक जी ने कितने नाटक लिखे हैं? क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है और तीन का right answer, sorry question number दस है और दस का राइट आंसर है कि कौशिक जी ने कितने नाटक लिखे हैं, तो इन्होंने तीन नाटक लिखे हैं, तो विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सा नाटक कौशिक जी का नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे तो नहीं में आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह राइट आंसर नहीं में हो जाएगा राखी की लाज। राखी की लाज आपका विकल्प नंबर डी जो है आपका सही आंसर होगा। ये यहाँ पर पूछा है कौशिक जी के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम किस विकल्प में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर बारह है और बारह का यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वह क्या होगा राइट आंसर, बारह का आंसर बताना है तो बिल्कुल सही राइट आंसर है माँ भिखारिणी और संघर्ष, ये जो है आपका क्रम सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर है कौशिक जी के माँ नाटक का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है, ये आपके लिए बताना है। तो इसका प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है, नाटक है और आपका सही आंसर है इसका जो प्रकाशन वर्ष माना जाता है वह माना जाता है क्या, विकल्प नंबर एक यानी कि उन्नीस सौ उनतीस। कौशिक जी की आत्मकथा है अपनी कहानी, मेरी आत्मकथा, मेरी आत्मकहानी, सिंहावलोकन। कौशिक जी की कहानी आत्मकथा बताना है, इनकी कौन सी आत्मकथा है, तो मेरी आत्मकहानी इनकी आत्मकथा है, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। कौशिक जी की मृत्यु कब हुई ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका पूछा गया है यहाँ पर पंद्रह और कौशिक जी की मृत्यु पूछा है तो उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक जी से संबंधित। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को कर लें लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Self study classes app download कर लें जहां पर हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स, हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज और आपके लिए यहां पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है हिन्दी साहित्य की, तो इससे भी अवश्य जुड़ें। तो प्ले स्टोर पर जाइए, self study classes app download करिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। और ये जो है सरसा पब्लिकेशन, सरसा पब्लिकेशन की ये अपनी बुक है और जो कई माला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की बुक है, तो जो भी खरीदना चाहते हैं तो वह खरीद सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।